तुडेंट, तुडेंट, तुडेंग तूटीज एवेस लेसन शिक्स, ये मैं पेज नमबर आपको थर्टी एट समझा रही हूँ, दर रेन्बो, रेन्बो कैसे बनता है, दर रेन्बो है डिफरेंट कलर्ज टू मेक ए सेपक्टरम, रेन्बो होता है जो अलग-अलग कलर से एक सेपक्टरम बनाता है, ए रेन्बो कॉंसिस्ट ओफ दा सन स्पेक्टरम, रेन्बो में क्या होता है स्पेक्टरम कैसे बनता है सूरज की किरनो से, इट इस फॉर्मेट वेन दा लाइट इज रिफलेक्टेड राउंड दा इंसाइड ओफ मिलियंस ओफ रेन्डॉप्स, जब बरसात की बूंदें गिरती है, अब देखते हो जब बरसात की बूंदें गिरती है, तो उसमें सूरज की किरनो का रिफलेक्ट होता है, तो हमें रेन्बो दिखाई देता है, हमें देखते हैं कि बारिश के बाद ही हमें रेन्बो जैसे बारिश आती है, एकदम से सूर की किर्णों से रिफ्लेक्ट होता है पानी में तो अपने को रेन्बो दिखाई देता है थंडर स्ट्रॉंग थंडर एंड लाइटिंग आर प्रोडू दूरिंग ए थंडर स्ट्रॉंग देर इज हैवी रेन एंड स्ट्रॉंग विर्ज जब तेज बारिश आती है और तेज और ग्रांड तो जब एलएक्ट्रिष्टी डिस्चार्ज जब बिजली चमकती है तो ल्फ दो बादल आसमान में तकराते हैं तो दो बादलों के टकराने से चमकती है या क्लाउड कई आप देखते हैं अपने दिऊसमें में सुना होगा कि आज वहां लिगर गई इतने मर न्यूज में पढ़ा भी होगा न्यूज में सुना भी होगा तो cloud and the ground जब बिजली बादल जब धर्ती सेट कराता है तब भी बिजली चमकती है तो उससे बिजली और तुफान चमकती है और तो फिर तुफान आता है you can calculate how far away a thunderstorm is by counting the seconds between the second sound of thunder and the flash of जब ये अपने को जैसे अपने से ये तुफान और आंधी कितनी दूर है तो ये इसका अपने कैसे अन्मान लगा सकते हैं गिनकर और second में लाइटिंग एवरी three seconds represent एक किलोमेटर जो बिजली चमकती है तो वो तीन सेकिंड के अंदर अपने को एक किलोमेटर रिप्रेजंट करता है अगर अपने से दो किलोमेटर दूर होगा तो छे सेकिंड दूर बिजली चमकेगी तो अपने इसको काउंट कर सकते हैं रिमेंबर future can be future can be natural और मैनमेड जो यह natural चीजे होती है future होते हैं जो चीजे होती है या तो क्रित्रिम होती है या आदमी द्वारा बनाई जाती है अब यह answer और question मैं आपको करा रही हूं और साथ-साथ मैं आपको board paste करा के समझा दूँगी first question है why are dams built dams means band क्यों बनाए जाते हैं तो first question है इसका वायर डैम्स गुल बांग क्यों बनाए जाते हैं तो इसका answer है dams are built dams are built to produce मैं बांग क्यों च्प्राइ जाते हैं प्रिवेंट फ्लर्स तो फर्स्ट कोस्चन है डैम्स क्यों बनाए जाते हैं तो डैम्स या तो बिजली बनाने के लिए या फ्लर्स फ्लर्स मिस बार्ड आती है तो बार्ड को रोकने के लिए बनाए जाते हैं सेक्ट कोस्चन है राइट टू यूजी जॉफ कैनाल्स कैनाल्स के यूजीज क्या है दो यूजीज लिखने अपने को तो फर्स्ट है इसका तो फुव्लेश बार्ड का प्याट घट यूजीज राट वाटब की अचिवार्ड थीजूज बार्ड की अचज आती तो यूजीज वेर देर इंस शॉर्टग्य वेर देर इंसौर्टगं इसका अर्थ है जिस एरिया में पानी कम होता है पानी की shortage होती है तो वहाँ पानी को supply करने के लिए कैनाल का यूज किया जाता है इसका यूज एज वाटर वेज वाटर वेज वर वेज उज़ एस वाटर वेज वाटर वेज वर ट्रांसपोर्थ जैसे ट्रांस्पोर्ट से हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर समान बिजवाते हैं तो वहाँ पर भी कैनाल का पानी यूज किया जाता है थर्ड कोस्टिन है वर्ट क्यूजिस दे एंड नाइट वर्ट क्यूजिस दे एंड वर्ट क्यूजिस दे एंड नाइट रात और दिन कैसे बनते हैं क्यूजिसs से लिए पर भी क्यूजिसस दे एंड आड़ा yद यर्ट का जबन पर दी कि gratis आर फ्रेवाप्राव्रोटी ओर्टरिय। वार्टोच आर्टोच ऋवार्टोच जाहिए देजिक नाइट जब अर्थ मिस धर्ती अपना रोटेशन 24 घंटों में पूरा कर लेती है कैसे जब आप देखते हो जब धर्ती है अर्थ है जो अपना चक्कर लगाती है 24 घंटे में पूरा करती है जब वो सूरज के सामने आ जाती है तो अंधेरा हो जाता है तो रात बन जाती है जब वो सूरज के बैक में पीछे आ जाती है राउंड लेते समय तो day हो जाता है तो इस परकार जब अर्थ अपना एक rotation 24 hours में complete करती है तो day और night बनते हैं जब खरकार जाता है तंडर अन लाइण बर्ण्ट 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 घुरिंग स्तूम जब दिट दूरिंग स्थ्टर्ण स्थ्टर्ण लाइण। जब थंडर और लाइट बिजली गरजती है तो तुफान क्यों आता है आंधिवे तुफान क्यों आता है बुफान क्यों आता है तुन मैं टुर क्यों आता है तुफान क्यों एक बिजली गर नाता है तर लागट है तुन मैं नेर्ग मैं अपहदी सावब तुन है एलेट्रिक डिस्चार्ज डिस्चार्ज विच क्योजेज विच क्योजेज थंडर एंड लाइटिन जब तेज बारिश आत्रिक डिस्चार्ज जब तेज बारिश आती है तो बिजली चमकती है तो थंडर और लाइटिंग होती है यह कोश्चन आप अपनी और बुक में कर लेंगे और लर्ण भी कर लेंगे और होंवर्क कंप्रीट करके चेक जरूर करवा लेंगे और के थैंक्स प्रिश गर्ण यह जब अपना है तो कर लेंगे यह कर लेंगे तो प्रिश्चन